अजय देवगन से कौन परेशान है आज के दिन में? दो नाम बताने वाला हूं, सुनकर मजा आ जाएगा। पहला तो इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम को चारों तरफ से अजय देवगन ने घेर लिया है। आज हर तीसरी चौथी रील पर आपको एक अजय देवगन देखने को मिल जाएगा। लग रहा है बहुत जल्दी अजय किस्तान नाम का देश बनने वाला है।
कैश करेंगे।
खैर चलो, मजाक की बात तो अलग है। दूसरा जो इंसान अजय देवगन से परेशान है आज की तारीख में वो है अक्षय कुमार, क्योंकि 10 अप्रैल को अक्षय कुमार की आने वाली है BMCM यानी बड़े मियां छोटे मियां। बड़े मियां छोटे मियां का ट्रेलर इतना ज्यादा कुछ कैची लगा नहीं, केवल उसके अंदर पृथ्वीराज सुकुमारन का जो रोल है वो थोड़ा अच्छा लगा, एआई के ऊपर बेस्ड है, पर उतना मजा नहीं आया। अक्षय कुमार की मूवी के साथ अजय देवगन की मैदान 10 अप्रैल को थिएटर्स में क्लैश करने वाली है। खैर अभी तक तो शायद अक्षय कुमार भी और हम सब भी इस मूवी को हल्के में ले रहे थे, क्योंकि कई टाइम से तो सुनने में आ रहा था कि ये जो मैदान नाम की मूवी है ये बन के तैयार है, इसको थिएटर्स में लाने के लिए पास फंड्स नहीं है, प्रोड्यूसर्स के पास पैसा नहीं है और मूवी इतनी बेकार बनी है कि अजय देवगन भी सदमे में है वगैरह वगैरह। लेकिन आज जब इसका ट्रेलर मैंने देखा तो एकदम से जिसको बोलना चाहिए कि वक्त बदल गए, जज्बात बदल गए और हालात बदल गए। बड़े मियाँ छोटे मियाँ के ट्रेलर के मुकाबले मुझे मैदान का ट्रेलर बहुत ज्यादा अच्छा लगा। और सबसे अगर इसके अंदर कुछ अच्छा है तो वो है अजय देवगन की एक्टिंग। मानना पड़ेगा बंदे ने एक बड़े मास को जो कैप्चर कर रखा है ना, दिलों को, वो क्यों कर रखा है? जबरदस्त एक्टिंग की वजह से। भले उनकी मूवी शैतान हो, दृश्यम हो या अब मैदान हो। वेल, ये मूवी एक रियल लाइफ इंसान के ऊपर बनी हुई है जिनका नाम है सैयद अब्दुल रहीम। वेल, ये पहले तो हैदराबाद पुलिस में थे, लेकिन जब इन्हें इंडियन फुटबॉल टीम का मैनेजर बनाया गया तो इन्होंने एक ऐसी टीम बनाई जिसने अपने पूरे फुटबॉल करियर का और पूरे भारत के आज तक के फुटबॉल करियर का गोल्डन एरा जिया। जी हाँ, 1951 से 1970 वो समय था जब इंडियन फुटबॉल टीम अपने गोल्डन एरा को जी रहा था। उसने वो सब कारनामे करके दिखाए थे जो ना पहले कोई कर पाया भारत में और ना आज कोई कर पा रहा है। तो रहीम सर को लेजेंड माना जाता है और इन्हें फुटबॉल टीम के लिए मसीहा माना जाता है। तो ये एक रियल लाइफ बेस्ड मूवी है, कोई मजाक नहीं है। और जिस तरीके से रहीम सर के कैरेक्टर को अजय देवगन ने निभाया है, ट्रेलर से समझ में आया है कि क्या खूब निभाया होगा। प्रिया मणि यहाँ पर उनकी वाइफ का कैरेक्टर प्ले कर रही है, जो अपने आप में एक बहुत अच्छी एक्ट्रेस है। उसके अलावा फुटबॉल टीम का हर एक खिलाड़ी का छोटा छोटा शॉट देखकर भी लगा है कि क्या एफर्ट्स डाले हैं। तो कुल मिलाकर ये मूवी हमें शायद चक दे इंडिया वाली वाइब्स दे सकती है और अजय देवगन शाहरुख खान यानी कोच कबीर खान को टक्कर दे सकते हैं। वेल, अब एक ऐसा जॉनर जो इस तरीके की मूवीज को, स्पोर्ट्स वगैरह को पसंद करता है, वो तो ये मूवी देखने जरूर जाएगा, लेकिन अजय देवगन एक मास लेवल लोगों को जरूर अट्रैक्ट करेंगे इस मूवी के लिए। उसके अपोजिट बड़े मियां छोटे मियां में बहुत सारे फ्लॉज हैं, अक्षय कुमार को छोड़कर और पृथ्वीराज सुकुमारन को छोड़कर उस मूवी में ऐसा कुछ नहीं है जिसके लिए लोग थिएटर जाएं। तो यहां पर यह भी हो सकता है कि मैदान बाजी मार जाए। वेल, अगर कोई मुझसे पर्सनली पूछेगा कि यार मैदान या बड़े मियां छोटे मियां, तो मैं डेफिनेटली बोलूंगा मैदान। ए आर रहमान सर का म्यूजिक भी तो है इसके अंदर। पहले दिन डेफिनेटली मुझे ऐसा लगता है कि बड़े मियां छोटे मियां क्योंकि ज्यादा कमर्शियल मूवी है, शायद बड़ी ओपनिंग लेगी मैदान से, लेकिन पहले तीन दिन में जो वर्ड ऑफ माउथ पब्लिसिटी होगी उससे अगर बड़े मियां छोटे मियां अच्छी मूवी नहीं रही, स्टोरी दमदार नहीं रही, लोगों को नहीं जमी, जो कि ट्रेलर देख के समझ में आ रहा है, तो उसका ग्राफ गिरता जाएगा और मैदान का ग्राफ ऊपर जाता जाएगा जैसे शैतान का गया था। वेल, इस पूरे क्लैश के बारे में आप लोगों की क्या राय है कमेंट सेक्शन में लिख के मुझे जरूर बताना। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए hasta la vista।